दोस्तो नमस्कार मैं सोमेश ठाकूर आप सभी का इस ब्लॉग पर स्वागत हैं आज दोस्तो हम लोग जा रहे हैं आसना पार्क जो बहुत ही पुराना जगदलपूर का पार्क है जो आज कल कोई जानता भी नहीं है तो दोस्तो हम लोग जगदलपूर से निकले हैं लगभग पांच साड़े पांच किलो मेटर जाएंगे हम लोग जगदलपूर से पुराना पूल होते हुए जा रहे हम लोग हमारे साथ देव भाई भी हैं तो चलते हैं दोस्तों आसना पार्ख लोग है अगर मेरे सब्सक्राइब तो भाई सोमस भी हाक इचनल को एक बर वीडिट जरूर करना अच्छा लगेगा तो Čनलोक शेयर करävे अपना टैलो की यह कैंश कर देना तो आग बाक ज़ंव करना है सब्सक्राइब अखर ना पार्परार्ख वहां का दमाकेदार वीडियो होने वाला है और देखते रहो और नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना लाइक जरूर करना भाई लोग बीट तम्सब अभी हम लोग जगदलपूर से आए जगदलपूर वाला रोड है यहां से हम लोग यहां जाएंगे राइट लेंगे ठीक है और इस तरफ सीधे जाएंगे तो हम लोग का राइपूर रोड है एनस 30 तो हम लोग को यहां से राइट लेना है बस तो राइट लेंगे तो यहां पर आप आसना पार्क के लिए राष्टा मिलेगा है कि दोस्तों अभी हम लोग आए आसना से लिए तो राइट लिए तो हम लोग बखावन रोड पर हैं बखावन रोड से जस्ट पांस्यों मीटर के दूरी पर हम लोग को जो यह है अपना बकाउंडाला रोड हमको वहां से फिर राइट ले लेना है जैसे 500 मिटर के बाद राइट ले लेना है आसना पार्क बस दीख रहा है तो दोस्तों हम लोग आसना पार्क पहुंच चुके हैं और यह आपका इंट्री गेट है देखी यहां पर बहुत ही अच्छा चित् तो इंजोई कीजे सिनेमतिक साथ दोस्तों यहां पर आप इंट्री करते हैं तो आपको गाड़ी का 10 रुपए और पर परसंद 10 रुपए है तो और फोर्वीलर का 20 रुपए तो दोस्तों हमने टिकट करा लिया देव भाई और मेरा तो फिर अंदर देख लिजे दोस्तों यहां का क्लाइमेट कितना सुन्दर है और मैं देव भाई को घुमाने लाया हूं बहुत जगां घुमने का था लेकिन हमारे जगदलपूर बस्तर का जो क्लाइमेट है बहुत चेंज हो गया है बहुत बारिस हो रहा था दोस्तों कल रात से तो घुमने जाने का प्लान हम लोग रद करने वाले थे लेकिन हम लोग आज आए हैं आसना पार्क जो बहुत ही पुराना हमारे जगदलपुर का पार्क है तो देखते जाएं दोस्तों पार्क में जितना भी घूमेंगे कम हैं तो चलते हैं दोस्तों आपर अंदर झाल झाल यहां पर दोस्तों आप लोग पिक्डिक बना सकते हैं यहां पर बैठ के हैं फैमली के साथ आ सकते हैं और साथ के दिन में यहां बैठ सकते हैं जोग किसी ज़न में दो झाल झाल तो यहां पर चोटा सब बना गया है तो यहांपर मच्निया हैं चोटी-चोटी मच्निया हैं तो आपको बहुत ऑच्छा लगेगा है यहां पी आये झाल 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 दोस्तों अभी हम लोग संग्राले देख लेतें यहां पर तो आपको यहां का दिखे रहा होगा संग्राले जो दोस्तों अभी हम लोग संग्राले में आश्नापार के संग्राले में हैं आप लोग बने रही हैं एंड तक और कैसा लग रहा है लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए दोस्तों अब आपको देखना हैं अंदर करेंगें यहां देखिए दोस्तों हमारे बस्तर के कलाकारों के हाथे से बने कुछ कलागतिया है कर दोस्तर के अधर कर दोस्तर करें से बने क्या है झाल झाल दोस्तो हमारे पीछे देखो तीरदगड का सील है देख वी दियां पर सेव टो सेव सेव स्टेचु बनाया गया है यहां पर झाल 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 कौडियों से बनी कुछ बेग हैं और हमारे अदिवाश्टों चाल झाल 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 जाक्तियों के पहनने के सिंगार जाक्तियों के जाक्तियों के जाक्तियों के सिंगार हमारे बस्तर के आदुवासियों की दिंचरिया के जो सामान है वो रखे गए हैं यहाँ पे हमारे लाखे हैं जाक्तियों के दो लॉग जा के जा दॉपेशaggiा से भाते लेश हैं यहाँ पीडित झाल झाल और दोस्तों यहां पर आएए आपको बस्तर के बारे में बहुत सारी जानकारी मिला होगा कमेंट कीजिए लाइक कीजिए और दोस्तों यहां पर आके जूला जूलिए तो दोस्तों आपको कैसा लगा कमेंट कीजिए तो मिलते हैं दोस्तों दूसरे और किसी वीडियो पर तो मिलते हैं दोस्तों तब तब के लिए जैजुआर नमस्कार सस्रीकल दोस्तों